नमस्कार दोस्तों, E duco series में मैं सुभाष आपको फिर से स्वागत करता हूं। पिछले वीडियो में हम लोग त्रिकोणमिति के बेसिक क्लास अनुपातिक मान के संबंध में पढ़ाई किए थे। आज हम लोग देखेंगे उसी से संबंधित जो एक्सरसाइज है, exercise-8.1, इससे संबंधित इस, इसमें कुछ जो सवाल दिया हुआ है अनुपातिक मान से, उसको देखा जाएगा। देखिए एक नंबर क्वेश्चन क्या है। एक नंबर क्वेश्चन बोल रहा है त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, यानी कि एक समकोण त्रिभुज बना लिया जाए जिसमें कि क्या बोल रहा है कि बी समकोण है, ए बी सी, यानी कि यह बी समकोण है, ठीक है। तब क्या है कि बी समकोण है, ए बी बराबर चौबीस, ए से लेके यहाँ बी तक यह कितना है चौबीस, ए बी बराबर चौबीस सेंटीमीटर और बी सी बराबर सात सेंटीमीटर, बी से लेके सी कितना है सात सेंटीमीटर है। तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। निम्नलिखित का मान ज्ञात करना है, यानी कि एक नंबर में जो सवाल इसमें ज्ञात करने के लिए बोला है क्या, साइन ए, और एक बार बोल रहा है कि कॉस ए। उसके बाद बी में भी है एक और सवाल है, इसमें भी क्या है बोल रहा है कि साइन सी और कॉस सी बराबर वाट। तो देखिए यहाँ क्या है कि जो पहले यहाँ ए के अनुसार साइन और कॉस में आंसर निकालना है ए के अनुसार, और यहाँ सी के अनुसार साइन और कॉस में आंसर ज्ञात करना है। तो सबसे पहले यह कहा जाएगा कि यह जब नब्बे डिग्री है तो इसके सामने यह जो भुजा है सबसे बड़ा भुजा यही होता है जिसे कर्ण के नाम से जाना जाता है, और कर्ण का मान ज्ञात करना है यानी कि h का मान ज्ञात करना है। तो h बराबर कल बताया गया है, पाइथागोरस नियम लगा देना है। तो क्या हो जाएगा h बराबर रूट अंडर क्या होता है छोटका दोनों मिल जाएगा क्योंकि यह h बड़ा वाला है, तो हो जाता है पी स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर। तब यहाँ क्या हो जाएगा कि इसको p कहा जाएगा तो इसको b, अच्छा है इसको b तब इसको p, कोई भी किसी से भी उससे p और b से कोई मतलब नहीं होता है, कोई भी अगर दोनों का मान तो यहाँ जुटना ही है, तो इसीलिए आगे पीछे भी रख देने से कोई दिक्कत नहीं होता है। तो क्या हो जाएगा चौबीस के स्क्वायर प्लस में सात के स्क्वायर, यानी कि चौबीस के स्क्वायर, चौबीस का वर्ग किया जाएगा तो कितना आएगा करके देख लीजिए। कल बोले थे होमवर्क के रूप में दिया गया था कि एक से लेके तीस तक ले का वर्ग मान याद रखना है। अगर यह 30 तकले का वर्ग मान याद जो रखेगा तो उसको फिर से अलग से गुना करने की जरूरत नहीं पड़ेगा और आसानी से उस मान को पुट कर करके आसानी से मान को ज्ञात कर सकता है। यानी कि देखिए 24 गुने चौबीस तो चार चौका सोलह हरसिन एक, चार दूनी आठ एक नौ, फिर यहाँ चार दूनी आठ और यहाँ चार, यानी कि यह कितना हो जाएगा छः, नौ गो आठ गो सत्रह हरसिन एक, और यहाँ चार एक पाँच, यानी कि हो गया पाँच सौ छिहत्तर। तो देखिए यहाँ पाँच सौ छिहत्तर प्लस में उनचास, सात सत्ते उनचास, तब जब यह जुट जाएगा तब कितना हो जाएगा नौ गो छः गो पंद्रह हरसिन एक, और सात चार ग्यारह एक बारह हरसिन फिर से एक पाँच एक छः, यानी कि आ गया छः सौ पच्चीस। तो छः सौ पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल होता है, जो कि यह आपको भी याद होना चाहिए। तब क्या है, यहाँ ए निकालना है, मतलब कि साइन ए का मान निकालना है और कॉस ए का मान निकालना है। तो यहाँ साइन ए बराबर साइन का मान क्या होता है पी बाई एच, यानी कि साइन ए यह मान निकालना है, इसको थीटा मानना है ए को। तो जब ए को इसको थीटा माना जाएगा तो इसके अनुसार यह पी हो जाएगा और यह बी हो जाएगा। तो आंसर क्या है कि हम लोगों को साइन ए का मान पी बाई एच के रूप में लिखना है, तो इसके सामने का पी यह सात हो जाएगा, सात, और एच का मान जो कि पच्चीस आ गया है, तो यह आंसर हो गया। उसके बाद नि-, निकालना है कॉस ए, तो कॉस का सूत्र क्या होता है B by H, B by H, जो कि यह अनुपातिक मान याद होना चाहिए। तो ए के अनुसार यानी कि थीटा को वैल्यू ए को ही दिया गया है, तो इसके अनुसार जब यह पी हो गया तब यह तो बी हो जाएगा, यानी कि इसके अनुसार यह कितना हो जाएगा चौबीस बाटा, और एच का मान तो वह फिक्स है कि बड़का भुजा पच्चीस है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ देखिए साइन सी यानी कि थीटा इसको मानकर चलना है, तो जब थीटा इसको मान के चलना है तो निकालना है कि साइन सी बराबर यहाँ भी वही सूत्र तो वही लगेगा पी बाई एच, तो इसके अनुसार पी का मान कितना हो जाएगा यह चौबीस, क्योंकि थीटा के सामने का ही जो भुजा होता है उसको पी कहा जाता है, तो यह सी के सामने वाला यह भुजा जो चौबीस है तो यह पी का मान हो गया चौबीस और एच का मान बट्टा में पच्चीस, जो कि यह इसका आंसर हो गया। उसके बाद यह हो जाएगा कॉस सी, कॉस सी यानी कि बी बाई एच, तो बी बाई एच यानी कि सी के अनुसार बी का मान क्या है यह सात है, तो सात बाटा एच का मान कितना है पच्चीस।
अब क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है आकृति आठ दशमलव एक तीन जो कि यहाँ बगल में है, आकृति आठ दशमलव एक तीन में tan P minus cot R का मान ज्ञात कीजिए। यानी कि यह जो आकृति है पहले उस आकृति को बना दिया जाए। यह कितना है पी क्यू आर, तो यहाँ यह नब्बे डिग्री है और यहाँ पी से लेके क्यू तक बारह सेंटीमीटर है और उसके बाद पी से लेके आर तक यह तेरह सेंटीमीटर है। तो यहाँ क्या है कि निकालना है, जो मान निकालना है पहले यहाँ लिख लिया जाए। बोल रहा है कि tan P minus cot R, tan P minus cot R का मान ज्ञात करना है। तो देखिए एक बार यहाँ टेन का मान पी के अनुसार चलना है और कॉट का मान आर के अनुसार चलना है। तो यहाँ कहा जा सकता है कि अगर एक बार पी को भी और एक बार आर को भी यूज करना है, यहाँ एच का मान दिया हुआ है और कह सकते हैं कि इसके अनुसार पी का मान दिया हुआ है तो बी का मान निकालना है। चाहे यह भी कह सकते हैं कि यहाँ एच का मान दिया हुआ है तो इसके अनुसार बी का मान दिया है तो पी का मान ज्ञात करना है। देखिए पी चाहे बी, यह दोनों में से कोई भी मान कोई भी आपस में अदला बदली कर लेता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग कह सकते हैं कि यह नीचे जो होता है खास करके साधारणतः उसको बेस ही माना जाता है, यानी कि बी का मान ज्ञात करना है तो बी बराबर क्या होता है root under H square minus में पी स्क्वायर। तब एच स्क्वायर यानी कि एच का मान कितना है तेरह है, तो तेरह के स्क्वायर माइनस में पी स्क्वायर यानी कि पी का मान कितना है बारह है, तब हो जाएगा बारह के स्क्वायर। तेरह के स्क्वायर कितना होता है एक सौ उनहत्तर माइनस में बारह के स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस। अब आप लोगों को याद करके ही चलना पड़ेगा। तब यहाँ नौ में से चार घटेगा तो हो जाएगा पाँच, और यहाँ छः में से चार घटेगा तो हो जाएगा दो, और एक में से एक घटेगा तो वह आ गया जीरो। यानी कि कह सकते हैं कि शुद्ध मान कितना आया पच्चीस, और पच्चीस का वर्गमूल कितना आ गया पाँच, तो इसका मान कितना हो गया पाँच। यहाँ हम लोगों को मान निकालना है, क्या निकालना है, निकालना है कि टेन पी माइनस में cot R. Tan P, tan का मान अनुपातिक क्या होता है पी बाई बी, और माइनस यहाँ कॉट आर, कॉट आर का मान यानी कि कॉट का मान क्या होता है बी बाई पी अनुपातिक मान। तो थोड़ा सा यहाँ ध्यान देना पड़ेगा कि पी के अनुसार यहाँ टेन पी, इसके अनुसार पी का मान क्या हो जाएगा पाँच हो जाएगा, तो यह पाँच और बाटा में यह बी का मान हो गया बारह माइनस टेन नहीं यहाँ कॉट आर, कॉट आर तो कॉट आर यहाँ हमको चाहिए बी बाई पी, तो इसके अनुसार बी का मान कितना हो जाएगा यही पाँच हो जाएगा, यानी कह सकते हैं पाँच बाटा यह पी हो जाएगा बारह, तो यहाँ यह कट जाएगा तो इसका मान कितना आ गया जीरो।
देखिए अब हम लोग देखेंगे question number three. Question number three में क्या है, बोल रहा है यदि साइन ए बराबर थ्री बाई फोर, यानी कि साइन ए बराबर थ्री बाई फोर, तो क्या क्या बोल रहा है कि कॉस ए और टेन ए का मान परिकलित कीजिए। परिकलित करना यानी कि ज्ञात करना है, उसके मान को निकालना है। तो यहाँ साइन ए का मान दिया हुआ है तीन बटा चार, यानी कह सकते हैं कि साइन का अनुपातिक मान क्या होता है P by H, P by H. तो यहाँ यह कहा जा सकता है कि पी का मान तीन है और एच का मान चार है, तो इसके अनुसार एक जो उसका चित्र बनाया जाएगा। तो अगर यहाँ ए बी सी चला जाए तो साइन ए यानी कि ए इसको थीटा मानकर चला गया है ए को, तो जब थीटा मानकर चला गया है तो इसके यह पी का मान कितना है तीन और एच का मान कितना है चार। तो यह थीटा यह जब माना गया है तो इसके सामने का यह हो गया पी और इसका मान कितना है तीन और एच इसका मान कितना है चार। तो उसके बाद हम लोगों को यह बी का मान ज्ञात कर लेना है, तो बी का मान ज्ञात किया जाएगा सूत्र के अनुसार। बी बराबर क्या होता है root under H square minus में पी स्क्वायर, यानी कि एच का मान कितना है, एच का मान है चार, तो हो जाएगा चार के स्क्वायर, और यहाँ बी का मान, पी का मान कितना है तीन, तो तीन के स्क्वायर यानी कि कह सकते हैं कि सोलह माइनस में नौ वर्ग यहाँ कितना हो जाएगा रूट अंडर सात। तो रूट सेवन इसका जब मान आ गया तो निकालना क्या है, निकालना है कॉस ए, कॉस ए यानी कि कॉस का सूत्र क्या होता है अनुपातिक बी बाई एच। तो कॉस ए इसी के अनुसार बी का मान कितना हो जाएगा, इसके अनुसार यह तो पी का मान आया है और यह होता है बी का मान, तो बी का मान कितना आ गया है रूट सेवन, तो हो जाएगा रूट सेवन बाई एच का मान कितना है, एच का मान तो यहाँ फोर है, और उसके बाद क्या निकालना है टेन ए, टेन ए बराबर यह क्या होता है अनुपातिक मान पी बाई पी, तो पी बाई बी यानी कि यह ए के अनुसार थीटा चला जाएगा तो इसके अनुसार पी का मान कितना है थ्री, तो यह थ्री बाई और बी का मान कितना है रूट थ्री, जो कि यह बी का मान आ गया है रूट थ्री, तो इसके मान सॉरी रूट सेवन, तो इसके रूट सेवन को मान रख दिया जाएगा। ये अब हम लोग देखेंगे question number four. Question number four जो कि यह भी भी है, आपको बार बार इसको बनाना चाहिए और रिवाइज करते रहना चाहिए। देखिए क्या है, यदि पंद्रह कॉट ए क्या है पंद्रह कॉट ए बराबर आठ, तो साइन ए क्या है साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात करना है, यानी कि साइन ए का भी मान ज्ञात करना है और सेक ए का भी मान ज्ञात करना है। तो यहाँ देखिए कि यहाँ क्या है कि अनुपात में तो मान तो है नहीं, यहाँ कुछ ऐसा काम अपने दिमाग से लगाना है जिससे कि यह मान अनुपात में हो जाए, यानी कि इसको हम लोग लिख सकते हैं कि कॉट ए बराबर आठ और यह जो पंद्रह इधर गुना में है तो यह भाग में आ जाएगा, यानी कि अब कहा जाएगा कि शुद्ध रूप में अनुपातिक मान तैयार हो गया। तो कॉट ए का मान आ गया आठ बटा पंद्रह, यानी कि कॉट का मान क्या होता है बी बाई पी, तो कह सकते हैं बी का मान कितना आठ और पी का मान कितना हो गया पंद्रह। तो कॉट ए यानी कि इस तरह से ए बी सी, ए के अनुसार चलना है, कॉट ए के अनुसार जब चलना है तो यहाँ कॉट ए इसमें बी का मान आठ है और पी का मान पंद्रह है। जब यह थीटा माना गया है तो इसके सामने यह पी होता है और पी का मान इसके अनुसार कितना है पंद्रह है और यह कितना है आठ है। तो यानी कि h का मान निकाल देना है और जब h का मान निकालने की जरूरत पड़ेगा तो h बराबर क्या होता है सूत्र root under P square plus में बी स्क्वायर, यानी कि p का मान कितना है, p का मान यहाँ पंद्रह है तो हो जाएगा पंद्रह के स्क्वायर प्लस में b का मान कितना है आठ, तो आठ के स्क्वायर, यानी कि पंद्रह के स्क्वायर कितना हो जाएगा, गुना कीजिएगा पंद्रह में पंद्रह से तो हो जाता है दो सौ पच्चीस प्लस में आठ अठाई चौसठ, यह जब दोनों जुट जाएगा तो कितना हो जाएगा पाँच चार नौ, आठ से नहीं आए और छः दो आठ, उसके बाद यह दो के दो, तब यह दो सौ नवासी जिसका वर्गमूल कितना होता है सत्रह, तो यह सत्रह मान h का आ गया। ठीक है, जब यह h का मान सत्रह आ गया तो हम लोगों को निकालना क्या है, निकालना है साइन ए, और जो कि साइन ए का अनुपातिक मान क्या होता है p बाई एच। तो साइन ए यानी कि थीटा इसी को मानकर चलना है और इसके अनुसार p का मान कितना है पंद्रह, तो यह हो जाएगा पंद्रह और बाटा में h का मान जो कि आ गया है सत्रह, तो यह हो जाएगा सत्रह। उसके बाद निकालना है सेक ए बराबर, यह सेक का सूत्र क्या होता है कॉस का उल्टा होता है, इसीलिए कहा जाएगा h बाई बी, जो कि h का मान कितना है यहाँ सत्रह है, सत्रह और बाटा में b, यह a के अनुसार यह तो p हो गया और यह होता है b, जो कि यहाँ कितना हो गया आठ। यह क्वेश्चन बार बार बहुत जग बहुत बार पूछा गया है, इसीलिए इस क्वेश्चन को हमेशा रिवाइज करते रहो। कि अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें क्या बोल रहा है, यदि सेक थीटा क्या है, यदि सेक थीटा बराबर तेरह बटा बारह हो तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित कीजिए। यानी कि सेक थीटा का मान दे रहा है तेरह बटा बारह, तो बाकी सब अन्य जो अनुपातिक मान होता है उस सभी को ज्ञात करना है। तो यहाँ सेक थीटा का अनुपातिक मान क्या होता है, एच बाई बी, यानी कह सकते हैं एच का मान तेरह है और बी का मान बारह है, जिससे कि हम लोगों को पी का मान ज्ञात करना होगा। यहाँ पहले एक बार चित्र बना लिया जाए तो इसको थीटा कह दिया है, थीटा, और इसमें थीटा के अनुसार जब यह मान कर चला गया है तो इसके सामने यह हो गया पी और यहाँ एच का मान तेरह है, जो कि यह तो यह एच के मान तेरह हो ही जाएगा, और बी का मान यहाँ कितना है, बारह है। तो सबसे पहले हम लोगों को पी का मान ज्ञात करना है। तो पी बराबर क्या होता है, पी बराबर root under H square minus में बी स्क्वायर, यानी कि एच का मान कितना है, तेरह है, तो तेरह के स्क्वायर माइनस में बी का मान कितना है, बारह है, तो बारह के स्क्वायर। अब कह सकते हैं कि तेरह का वर्ग कितना है, यहाँ A minus B into A plus B, यानी कि कह सकते हैं A square minus B square वाला सूत्र भी लगाया जा सकता है, लेकिन वहाँ उस तरह से करने की जरूरत नहीं है। तेरह का वर्ग लिखिए कितना हो जाता है, एक सौ उनहत्तर, यहाँ बारह का वर्ग कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, तो घटाया जाएगा तो कितना हो जाएगा, नौ में से चार घटेगा तो हो जाएगा पाँच, और छः में से चार घटेगा तो हो जाएगा दो, एक में से घटेगा तो जीरो, यानी कि शुद्ध मान कितना आ गया पच्चीस, और पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है पाँच। तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात को ज्ञात करना है, यानी कि सबसे पहले कहा जाएगा कि एक नंबर में क्या निकालना है, साइन थीटा का मान निकालना है। तो साइन थीटा बराबर होता है क्या, साइन थीटा का अनुपातिक मान क्या होता है, पी बाई एच। तो इसके अनुसार यह पी का मान थीटा के कितना आ गया है पाँच, तो पी का मान जो पाँच आ गया तो हो जाएगा पाँच बाटा एच का मान कितना है तेरह, ठीक है। उसके बाद निकालना है दूसरा क्या है, कॉस थीटा। तो कॉस थीटा का अनुपातिक मान क्या होता है, बी बाई एच, जो कि बी बाई एच यहाँ थीटा के अनुसार, यहाँ थीटा के अनुसार बी का मान कितना है बारह बाटा में एच का मान कितना है, एच का मान यहाँ से कह सकते हैं कि जो कि तेरह है, तो तेरह हो गया। उसके बाद तीसरा में क्या आता है, टेन थीटा। तो यहाँ टेन थीटा का मान क्या होता, क्या हो जाता है, पी बाई बी, जो कि थीटा के अनुसार पी का मान कितना है, थीटा के अनुसार पी का मान पाँच और बाटा में बी का मान कितना है बारह, तो यह हो गया। उसके बाद कहा जाएगा यहाँ टेन के बाद में क्या होता है, कॉसेक, जो कि साइन के होता है विपरीत, यानी कि कॉसेक थीटा बराबर क्या होता है, एच बाई पी। तो यहाँ एच का मान कितना है तेरह है, तो तेरह बाटा पी का मान कितना रखा गया है पाँच, जो कि यहाँ पी का मान पाँच हो गया।
उसके बाद पांचवा में क्या होता है, कॉसेक के बाद में होता है सेक थीटा, जो कि सेक थीटा का तो मान खुद ही दिया हुआ था, इसीलिए सेक थीटा का मान निकालने की जरूरत नहीं है। उसके बाद अंतिम जो होता है क्या होता है, कॉट थीटा, और कॉट थीटा का मान क्या होता है, अनुपातिक टेन के विपरीत होता है, यानी कि हो जाएगा बी बाई पी। तो इसके अनुसार थीटा के अनुसार बी का मान कितना है, यह बारह, और बाटा में पी का मान कितना है, यह पाँच।